हेलो दोस्त कैसो आप और आज का वीडियो बहुत छोटा होने वाला यह है पासल और यह पासल जो की है मास्टर सेलेंडर के लिए आप देखे होगे किसी बाइक पे यह क्या बोलते हैं यह मास्टर सेलेंडर लगा रहता है जो की यह कवर रहता है और यही इस पासल पे है चलि नीचे गिर गया है कि यह देख सकते हो कुछ इस तरह का यह मास्चा स्वेंडर है और जो कि यह यहां पास ऐसे लग जाएगा और आपको क्या करना है बस यह जो यह वाल अनट है आपको यह दोनों नट को खोल लेना है और याद रखिएगा जो यह नट है इसको खोलने के बा यह वासर है जो लाश्ट में इंड में लगेगा चलिए मैं फटा फट इस नट को खोल लेता हूं कि लगा के आपको दिखा देता हूं डिस्क्रिप्शन पे लिंक डला हुआ है आप वहां से जाके बाई कर सकते हो और भी गाडियों का लिंक है आप देख सकते हो बस आपको इसको सिर्फ क्या करना है आपको हाथवड़े से थुरा या तो किसी चीज से आपको इसको दवा लेना है या अपने आप फिक्स हो जाएगा इसके साथ आपको यह अला नट मिलेगा एलेंकी नट जो तीन नमबर के इसमें लगी हुई है आप देख सकते हो आप इसी नट से तीन नमबर इलेंकी है इसमें और इसी नट से टाइट होगा तब जाकि यह नट लगेगा इस पर चलिए मैं फटा फट इसको कुछ नहीं करना है सिर्फ क्या करना है कि इसको इस तरीके से इस होल पर डाल लेना है नट को और सम्थिंग यह वासर है आपको लाश्ट में फस रहता है यह हलका उठा रहता है यह तरह जैसे कि आप ऐसे लगाओ गई इसको तो यहां पास इसके गैप आ जाता है तो इस गैप को भरने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा हाथ और यह किसी चीज से आप इसको अच्छे से दबा दीजे तो यह अपने आप देख सकते ह तो यह अपने आप सीधा हो जाएगा और इसका घैप भर जाएगा बस सिंपली कुछ नहीं करना है बस अब यह वासर लगा देना है इस वासर को मैं नीचे ही रख रहा हूं क्या है कि यह वासर ज्याद़ जवरी है लगाना और इसको अलेंकी नट से टाइट करना है बस यह देख सकते यह लग गया है बस असके बाद हमको क्या करना है इसको फसा देना है अ कि यह हो गया है चलिए सिंपल सा पहंड़ा था बस इसको आप क्या करना है हमको अच्छे से टाइट कर देना है झाल झाल देखकर तो एक डम बिलकुत सीधा है और वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लेज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं अगले वीडियो पे बाई